दोस्तों pixellab ऐप में फ़ॉन्ट्स को ऐड कैसे करेंगे, अलग अलग डिज़ाइन में नए नए तरीके से हिंदी का जो फॉन्ट स्टाइल है उसको हम कैसे डाउनलोड करेंगे और अपना नाम या फिर कोई भी टाइटल कुछ भी लिखना हो तो उसको स्टाइलिश में अच्छे से सुंदर सुंदर कैसे लिख सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सब जो है अलग अलग डिज़ाइन में है, अलग अलग स्टाइल में है। तो इस तरह से मैंने कैसे डाउनलोड किया है, ऐसे नॉर्मली जो है आप pixellab में इस तरह से नहीं कर पाएंगे, इस तरह से अच्छा आपको नहीं मिलता है पहले तो आपको डाउनलोड करना पड़ता है। तो कैसे करेंगे सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आज की वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, आप लोग वीडियो के साथ बने रहिए और इस वीडियो पर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे इन्फॉर्मेशन आप तक हमेशा पहुँचते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं, आपको बताते हैं कैसे करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है हिंदी फॉन्ट। जैसे ही आप टाइप करेंगे एक नंबर पे ही आ जाएगा ये वाला, आप देख सकते हैं इंडिया का यहाँ पर लोगो मिलेगा हिंदी फॉन्ट्स। इसको क्या करना है, आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इस इसको इंस्टॉल करेंगे तो ओपन का ऑप्शन आएगा, आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा तो ओपन कर लेना है। उसके बाद आपके सामने में इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे, बहुत सारे देख सकते हैं। तो आपके सामने में कुछ इस तरह से आ जाएंगे, बहुत सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, देख सकते हैं यहाँ पर। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो किसी एक पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे इसी तरह से आ जाएंगे। तो व्यू डिटेल्स पे क्लिक करना है। जैसे मैं ये वाला जो है करना चाहता हूँ तो उस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे, देख सकते हैं नीचे भी इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे यहाँ पर अलाउ कर देना है आपको। उसके बाद ये जो है डाउनलोड कंप्लीटेड हो जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, आप जैसे ही यहाँ पर देख सकते हैं मैंने किया हुआ है डाउनलोड कंप्लीट हो गया है। उसके बाद जैसे ही आप जाएंगे अपने pixellab में तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक अपने आप जो है ये जुड़ जाएगा। अगर यहाँ पर जुड़ने का ऑप्शन नहीं आएगा तो यहाँ पर आपको जो है इस जगह सबके मोबाइल में अलग-अलग रहता है, अलग-अलग डिवाइस में, तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा ऑप्शन रहेगा कि आप उसको वहाँ पर क्लिक करेंगे, मतलब उसको कन्वर्ट करेंगे तो वो वहाँ पर ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। तो मैंने कुछ भी नहीं किया था, सिर्फ डाउनलोड किया और यहाँ पर जाके देखा तो हमारा जो है ये यहाँ पर ऐड हो चुका था। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा ऐड हो गया अपने आप। तो इस तरह से जो है आप फॉन्ट स्टाइल को सिर्फ डाउनलोड करके और इस फॉन्ट को आप यूज कर पाएंगे और इसी तरह से आपका डिज़ाइन में अच्छे से आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप भी इस तरह से फॉन्ट को ऐड कर सकते हैं और इस तरह से अलग-अलग डिज़ाइन में नाम, टाइटल कुछ भी लिख सकते हैं और देखने में आपका अच्छा लगता है। तो आप भी इस तरह से डाउनलोड कीजिए और pixellab ऐप में फॉन्ट को ऐड कर सकते हैं। तो मैंने सारा प्रोसेस बता दिया स्टेप बाय स्टेप, आप भी उसी तरह से डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करते हैं आपका ऐड हो जाएगा। अब उसके बाद एक समस्या और आती है कि हम इस तरह से जो है हिंदी फॉन्ट को कैसे लिखेंगे, मतलब उसको जो है कैसे लिखेंगे। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर ये बता देता हूँ। देख सकते हैं आपको सर्च कर लेना है क्रुतु, कृति देव टू यूनिकोड कन्वर्टर। तो आपको इस तरह से लिखने के लिए क्या करना होगा, क्रोम पे आ जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है कृति देव टू यूनिकोड। तो एक नंबर पे ही आ जाएगा, आप देख सकते हैं। इसी पे हम क्लिक कर देंगे, कृति देव टू यूनिकोड कन्वर्टर। उसके बाद कुछ भी लिखेंगे, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर लिखेंगे राजा, तो जैसे लिखे उसके बाद लिखने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो कन्वर्ट टू यूनिकोड है हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही यहाँ पर लिख के, चलिए मैं लिख के और राजा कन्वर्ट टू यूनिकोड, देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है यूनिकोड में बदल चुका है। चलिए अब हम इसको क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे, कॉपी कर लेते हैं। चलिए अब हम pixellab में ओपन हो जाते हैं। pixellab में आपको हम दिखाते हैं यहाँ पर। चलिए pixellab में हम यहाँ पर कोई एक इसको पहले यहाँ पर हटा देते हैं इस तरह से। चलिए अब कोई भी एक टेक्स्ट हम यहाँ पर ले लेते हैं और टेक्स्ट में क्या करेंगे, यहाँ पर हम इस तरह से इसको पेस्ट कर देंगे। उसके बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद थोड़ा सा फॉन्ट इस तरह से बड़ा कर देते हैं, देख सकते हैं इस तरह से आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे और अपने फॉन्ट में जो है ये ए बी लिखा हुआ इस पर क्लिक करेंगे और हमने जो रखा हुआ है डाउनलोड करके सिंपली क्या करेंगे उसको यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल हमारा चेंज हो चुका है। तो इस तरह से बदल सकते हैं। चलिए और भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए किस तरह से लग रहा है, कट जाएगा, थोड़ा सा स्पेस दे देंगे इसमें, ओके करेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो इस तरह से आप डाउनलोड करके और यहाँ पर कन्वर्ट करके क्रोम एप्लीकेशन में इस तरह से यहाँ पर जो है आप पहले हिंदी में लिख लीजिएगा, उसके बाद यूनिकोड में इसको कन्वर्ट कर लीजिएगा, उसके बाद इसको आप कॉपी करके और यहाँ पर पेस्ट करके इस तरह से अपना जो है फॉन्ट स्टाइल लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।